अमेरिकी रिसर्च फर्म Hindenburg ने 24 जनवरी 2023 को अडानी ग्रुप के खिलाफ अपनी रिपोर्ट जारी की थी। इस रिपोर्ट में कहा गया था कि अडानी ग्रुप की कंपनियां 80 फीसदी ओवर वैल्यूड हैं। ग्रुप हेरफेर करके शेयरों के दाम बढ़ाता है। रिपोर्ट में अडानी समूह पर गंभीर आरोप लगाए गए थे। इसके बाद भारी हंगामा मच गया था। सड़क से संसद तक अडानी Hindenburg मामले की गूंज सुनाई दी थी। मामला Supreme Court तक पहुंचा। सेबी ने भी जांच शुरू की, जिसे लेकर आज कोर्ट में सुनवाई हुई है। Supreme Court में अडानी Hindenburg मामले में आज सुनवाई हुई। कोर्ट ने सेबी से जांच रिपोर्ट पर सवाल किए तो सॉलिसिटर जनरल एसजी मेहता ने कहा कि सेबी को जांच के लिए और टाइम चाहिए। सेबी को इसके लिए कम से कम छह महीने का समय और दिया जाए। सेबी से इस बात की जांच के लिए कहा गया कि उसके सेक्शन 19 का कोई उल्लंघन हुआ है या नहीं और क्या अडानी ग्रुप के स्टॉक्स के भाव में किसी प्रकार की छेड़छाड़ की गई है। कोर्ट ने सेबी से कोर्ट द्वारा बनाई गई कमेटी को सभी प्रकार की जानकारियां उपलब्ध कराने का भी आदेश दिया था, लेकिन सेबी का कहना है कि दो महीने में इसकी जांच पूरी नहीं की जा सकती है और उसे इसके लिए छह महीने का समय चाहिए, जिसका याचिकाकर्ता विरोध कर रहे थे। वरिष्ठ वकील Prashant Bhushan ने कोर्ट से कहा कि सेबी IOSCO का पार्टनर है, जिसका सदस्य टैक्स हेवन देश भी है। IOSCO की संधि के मुताबिक कोई भी देश किसी भी प्रकार की जानकारी मांग सकता है और इसमें कुछ भी गुप्त नहीं है। उन्होंने कहा कि सेबी पहले भी जानकारी मांग सकती थी। Prashant Bhushan ने कहा कि विदेशी पोर्टफोलियो निवेशकों के लिए सेबी के 19 दिसंबर 2022 को जारी मास्टर सर्कुलेशन में कहा है कि सभी निवेशकों के लिए लाभार्थी मालिकों के नाम का खुलासा करना जरूरी है। दोनों पक्षों की दलील सुनने के बाद कोर्ट ने भी कहा कि वो जांच के लिए सेबी को छह महीने का समय नहीं दे सकते। सीजीआई डीवाई चंद्रचूड़ ने कहा कि सेबी 15 अगस्त 2023 तक अडानी Hindenburg मामले की जांच पूरी करे। Supreme Court ने अडानी ग्रुप पर जांच के लिए एक छह सदस्यीय विशेषज्ञ पैनल का गठन किया था। इस पैनल को दो महीने के अंदर अपनी रिपोर्ट देने के लिए कहा गया था। पैनल ने 8 मई को Supreme Court में सीलबंद कवर में अपनी रिपोर्ट दाखिल कर दी थी। ये रिपोर्ट आज चीफ जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ के सामने पेश की गई। DB Live की रिपोर्ट।